Sapno ka Divyalok AstroDreams में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जय माता दी, जय गुरुदेव। प्रिय दर्शकों, आज इस सपने का विश्लेषण जानेंगे, वह है सपने में छिपकली यानी कि lizard देखना।
प्रिय दर्शकों, lizard देखना शुभ भी होता है और अशुभ भी होता है। किन अवस्थाओं में यह शुभ होता है, किन में अशुभ, आइए जानते हैं।
यदि कोई सपने में छिपकली को पकड़ता है या उसे झाड़ू से मारता है, तब यह सपना अत्यंत शुभ माना जाता है। आपको आपके कठिनाइयों पर, संकटों पर विजय मिलेगी। कोई काम आप कर रहे हैं और उसमें अड़चने आ रही हैं तो वह दूर होगी। सपने में कोई आर्टिफिशियल छिपकली देखता है तो भी ये सपना आपको संकेत करता है कि आपको बनावटी किस्म के लोगों से अलर्ट रहना होगा, क्योंकि जो बनावटी लोग होते हैं वो मुंह पे कुछ होते हैं और पीठ के पीछे कुछ होते हैं, यानी आप बैक बाइटिंग के शिकार हो सकते हैं या उनके गेन के लिए आपका वे यूज़ कर सकते हैं। तो उन्हें पहचानना आपको चाहिए अगर आप ऐसा सपना देखते हैं। सपने में यदि कोई देखता है कि छिपकली मच्छर या मक्खी पर झपट रही है या कोई कीड़ा मकोड़ा खा रही है, तो यह सपना आपके साथ होने वाले किसी नुकसान को दर्शाता है। आपके घर में कोई नुकसान हो सकता है या आपको कोई मटीरियलिस्टिक नुकसान हो सकता है। सपने में छिपकली पर यदि कोई हमला देखता है तो यह आपके मेंटल स्ट्रगल को दर्शाता है। इसलिए छिपकली पर किसी और का हमला देखना, जैसे कि किसी सांप ने छिपकली को खा लिया या मेंढक छिपकली पे झपट रहा है, तो ये सपना अच्छा नहीं माना जाता। सपने में यदि कोई अकेली बैठी हुई शांत छिपकली को देखता है तो यह सपना भी एनिमीज से मिलने वाले ट्रबल को दर्शाता है। तो ऐसी स्थिति में आप चौकन्ने रहिए, अपनी कोई भी ऐसी एक्टिविटीज़ ना करें जिससे आपके एनिमीज़ एकदम से भड़क उठें और आपको नुकसान पहुँचे। सपने में छिपकली को पकड़ना अच्छा माना जाता है, लेकिन अगर सपने में यदि कोई छिपकली से घबराता है या डरता है तो यह फिर से मेंटल टेंशन्स और वरीज को दर्शाता है। लेकिन अगर कोई देखता है कि छिपकली उनसे डर करके भाग रही है, तब यह सपना अच्छा माना जाता है, तो आपका कोई कष्ट दूर होगा। सपने में यदि आप छिपकली को रेंगते हुए देखते हैं, यानी कि धीरे-धीरे चलते हुए देखते हैं, तो यह सपना भी आपको सचेत करता है, अलर्ट करता है कि स्वार्थी मित्रों से या गुप्त शत्रुओं से सावधान रहिए। तो यह था सपने में छिपकली देखने का विश्लेषण। धन्यवाद। जय गुरु।